मैं मा बैनों को यह बाई उसी नहीं होने नहीं नहीं बेजा है कि आप लोग मेरी गारी पर बैठ कर आईए यह एक रूपिया हमने तेल का खर्च नहीं दिया है यह मेरे लिए सबसे बड़ी सौभाग की बात है कि लोग दिल से डॉक्टर मौमा शावदीन साहब को चाहते हैं और अपने दिल में रखते हैं मेरे लिए भी छोटा सा अपने दिल में जगा दे रहे हैं हिंदू बीधी बिधान के साथ आपका नमांकन हुआ है इसको लेक भी चर्चाय है पूरे परदेश में हमने कहा है न के सीवान जिला हमारा है सबकी सोच के साथ मुझे चलना है मुझे नमस्कार नेक्स्ट नाइन न्यूज देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ प्रांशे राठोर बिहार की सीवान लोक सभासी एक होट सीट बन चुती है जहां से लंबे वक्त तक चुनाव लड़ती हुई नसराय राजट के टिकट पर शहब उद्धीन लेकिन अब शहब उद्धीन के गुसर जाने के बाद उनकी पत्नी हिना शाथ लगातार मेदार मैंदान में बाद में हिना साहत आती है लेकिन इस बार राज़त पर उन्होंने आरोप भी लगा दिया, साफ़ तोर पर कहना रहा कि राज़त की तरव से उन्हें दरकिनार किया गया और अब वहें निर्दलिये चुनाफ लड़ेंगी। तरन जिस तरह से हम देख रहे हैं कि सीवान सीट पर 25 मई को जो चुनाफ होने जा रहे हैं इससे पहले हिनाश शाहब लगाता राज़त को चुनाफी दे रही हैं। कैसे देखना हैं। बिल्कुल देखें कही ना कहीं वह इस बार राज़त के लिए नुक्सान ज़रूर पहुचा सकती है। और देखें अगर कोई निर्दलिये चुनाफ लड़ता है तो कही ना करे बलबूते पर चुनाफ लड़ता है। उसको पता होता है कि हमारा हमारे छेत्र में कितना बलबूता है कितने हमें वोट मिल सकते हैं। और आप यहां पर यह चीज़ देखें कि हिना साइब के साथ कही ना कहीं मुस्लिम वोट देखें चलता ही है क्योंकि वह खुद एक मुस्लिम समुदाय से आती है। और दूसरी तरह अकर देखा जाया तो इस बार जैसे कि में पहले भी दर्शों को बताया कि हिंदू महिलाओं ने देखें माता रानी की चुनवी पहना कर उनका स्वागत क्या था जब चुना पिचार के लिए गई थी तो ऐसे में हिंदू वोट भी कही ना कहीं उनकी साथ और सबसे बड़ी बात अगर दलित वोट की बात करें तो जैसे कि आपने बताया कि चंदर सेकर आजाद ने उनका सिवान सीट से हिना साइट को मिलता दिखाई दे रहा है अपर पूरी तरहीके से और बात अगर पपू यादब की करें तो पपू यादब ने तो बहुत टा यहं पर दर्जग करती दिखाई दे सकती है और बोलो तो यहाँ पर मुझे काटे की टकर आज राजद में को दिखाई दे हैं रही तकर ले जाव मेंषे बार और वारफे नुक्सान प्हुंचाने वाली आप कॉंग्रेस से देखिए पपू यादम निर्दली चुनाब लड़ रहे हैं और आप बात राजत की करें तो राहम जिनकी बात कर रहे हैं हिना साइब वह निर्दली चुनाब लड़ रहे हैं ऐसे में मुकाबला बहुत दिल्चत नहीं पर होता दिखाई दे रहा है मुझ अभी कहती हुई निजराई है सुनिए जड़ा हिना शाहब में क्या कुछ कहा है एक तो मैं सीवान की बेची और बहुं हो एक तरफ उस विकास कुरूश की पत्नी हो जिन्होंने सीवान को प्रस्टाइब कर दो आगे आई हो तो मैं कही से आपको मायूस नहीं होने दूंग मैं जो भी सच्छे और अच्छे काम होंगे उसके लिए मैं हमेशा आपके सह्योगी के रुख में कदव से कदव मिलाता करेंगे इसी सोच के साथ मैं आपको की बीच में आई हैं मैं मा बैनों को यह भाई उसी नहीं होने दूंगे आप को बैठाओं गी और सम्मान दूंग होगी यह मैनी सोच है काम तो हम लो बाद में कर लेंगे इस सबसे पहले आदीden को थैस्समान संपारीश के साथ हर कोई जीना चाहता है सम्मान के साथ रहना चाहता है किसी सिद्धान के साथ हमारा विचार है हमारे परिवार का उसी विचार को मैं आगे लेकर चलू है आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद क्या कुछ कहिए का सिद्धान के लोगों से आज आप लोगों को जानना चाहिए कि डॉक्टर महमा शाबुदीन साहब विकास पूरुस थे और उनकी पूरुतिती नहीं है यह उनकी जो शुरुवात थी सिद्धान जिला की भलाई के लिए वो आज ही से शुरू हो रही है मैंने कल एक कड़ी जोड़ा है और आज से मैं दूसरी कड़ी तीसरी कड़ी जोड़ती जाओंगी यही उनके लिए सची सर्दाजली होगी मैडम आपके नमांकन की चर्चाएं पूरे प्रदेश में की जा रही है अपने सधारन तरीका से इस पर नमांकन किया है जबकि इसके पहले बार आपने रिकॉर्ड मत भीर जुटाती थी अपने नमांकन में जुटाते नहीं थे लोगों को मौका दिया जाता था लोगों को बता दिया जाता था कि फला दिन का मेरा नमांकन है पूरे जिला से लोग इकठे हो जाते थे आज तक हम लोगों ने ये गाड़ी पी किसी भी परखंड में किसी भी गाउं में नहीं भेजा है कि आप लोग म मेरी गारी पर बैठ कर आईए या एक रुपया हमने तेल का खर्च नहीं दिया है ये मेरे लिए सबसे बड़ी सौभाग की बात है कि लोग दिल से डॉक्टर मौमद शाबुदीन साहब को चाहते हैं और अपने दिल में रखते हैं मेरे लिए भी छोटा सा अपने दिल में लग की सोच के साथ मुझे चलना है मुझे कोई बीधी बीधान नहीं था लोगों का प्रेम था सने था के लोगों का अर्मान था कि हमारे दुआर पे एक हाथी आए हलाकि लोग बड़े बड़े हाथी घोडा और उट के साथ जलुस निकाल कर नमांकन करते हैं तो तो मेरे दराषे पे ये आई तो महली है कि वो भी तो मेरी महमान था ना महमान को तो मैं मिठाई और फल खिलाऊची ना असिरवाद मिला मैदव हम बिलकुल बिलकुल सब CJ का असिरवाद है सबी की दवाए है सबी की प्रोद के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं कले खास तस्वीर देख कि अप्र जुकर रहा है कि यह सीवान हमारा एक हो रहा है और सीवान हमारा परिवाद जिस दिन एक हो जाएगा उस दिन सीवान को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता है मैंने बिकास लंबे समय से रुका हुआ है फिर एक बार फुकार रहा है एक बार फिर सिवान बिकास की और बड़ है क्या कहीं देखिए डॉक्टर मुहमद शाबुदीन साहब जो आपके पूर सांसद रहे हैं आज हम लोग के बीच में नहीं हैं लेकिन उनकी बिचार उनकी स आप सब के बीच में है और सब लोग वक्त पे ये बात कहते रहते हैं कि बिकास रुकी है बिकास रुकी है मैं कहती हूं नहीं जो लोग भी आएं वो अपने तरीके से जो भी काम कियें बहुत अच्छा किये हैं मुझे मुझे मौका मिलेगा तो मैं भी उस काम में मैं जोड अगर के लोग पहले अपने रास्ते को सही करें फिर उसके बाद अपने घर के अंदर की साथ सजावड करें मैटम साहब का पूरती थी और अपने बड़ा बयान दे दिया कि राज़ा जब साहब का नहीं हुआ तो आम लोगा कैसे हो सकता है जैसी बात है साहब को सरधानली देने एक बंदा भी नहीं आता है पटना से चल कर सिवान और कहते हैं कि वो हमारे सांसत थें वो फाउंडर मेंबर थें तो आज उनकी सरधानली इसलिए मैं बोल रही हूं कि पार्टी करयाले में भी नहीं मनाई जाती है और उनका फोटो यू दिवस तीरतिय मनाई जानी चाहिए थी तो क्यों नहीं मनाई जाती है अब यह आप लूग ज्यादा बेहतर समझते हैं उनके बैनर पोस्टर पर पुर्वशांसत का तस्वीर नजर आ रहा है तस्वीर नजर आ रही है सरधानली नजर नहीं आ रही है अब यहां पर सवाल बन जाते हैं तनुस जिस तरह से हिना शाहब अपनी बात रखती हुई नजर आई हैं और इस बीच यहां पर चंद्र शेखर आजाद का जो उन्हें साथ मिला है आखिरकार चंद्र शेखर आजाद को भी यहां से फाइदा होता हुए नजर आएगा उनीस फीजदी वोड़ पर चंद्र शेखर आजाद भी राजत की उस वोड़ बैंक को साथी हुई देखे जा सकते हैं जो है वह एक तीर निशान पर छोड़ने कोशिश कर रहे हैं पहले पकड़ा और पपु यादब के जरीए विहार में एंट्री करने कोशिश करी और अब देके हिना साइट को सम नाव होने बाले हैं विधान सवच उसकी तयारी कर द leven कर देए दिखाई रहे हैं वेस्चे जैसे की आप Map कर ले जए वह सब्सक्ति हो इसे में थे हैं की दिखे रचे चेल जाख ज़ैल कि पित्यारि देना हैं गर अगर वह जाए कररें कोई रोडशोक करो कहीं और ज्यादा वहा तो बटोर सकते हैं argument यहाद आपwww लेकिन आप 2024 के बार जब तैयारी विदान सवाथ चुनाब के होगी तब आप जरूर देखेगा कि चंदर सेकर आजाद का बिहार का दोरा भी होगा और पपु यादब के साथ भी होगा हिना साथ भी होगा कारण सिर्फ यह है कि बिहार के अंदर किसी तरह से एंट्री करनी है और बिहार के अंदर एंट्री तभी करी जा सकती है जब आप मजबूत नेदाओं को पकड़े और मजबूत नेदा तभी पकड़े जा सकते हैं जो निडबली चुनाब लड़ रहे हैं जो अपनी पार्टी से थोड़ी से नाराज है पपु यादब भी अपनी पार्टी से बिहार में विधान सभा चुनाव होनी जा रहे हैं और ऐसे में देखा जाए ना सरिफ चंदर शेखराज़ाद वलकी मायवती भी बिहार की सियासत में वोट बेंग को साधने की कोशिश में हैं अब देखना होगा कि 40 लोग सभा सीटों में से सीवान लोग सभा सीट आखिरकार किसके कबजे में जाती हुई नजर आएगी क्या वाकई में हिना शाहब यहां से निर्दलिये चुनाव लड़कर जीत हासल कर लेंगी या फिर राज़द एक बार फिर से बाजी मारती हुई देख जाएगा या फिर बात की जाए यहां पर एंडिये के बारे में तो क्या एंडिये यहां पर बाजी मार लेगा फिलाल इस खास प्रोग्राम में इतना ही पाके की तंबाम अप्टेट्स के लिए देखते रहें नेक्स्ट तो नाइन नियूज